अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन कीमा मसाला। आप चाहें तो इसे रमज़ान में सहरी में भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, उसमें डाल दीजिए दो टेबलस्पून भरकर असली घी के। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और यहाँ मैं गरम मसाले डाल देती हूँ। तो ये है तकरीबन आठ काली मिर्च, एक बड़ी डंडी दालचीनी की, चार लौंग, आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा और तीन हरी इलायची। इसके साथ साथ एक तेज़पत्ता भी डाल दीजिए और ये सारे गरम मसालों को फास्ट आंच पर तेल में तड़तड़ा जाने दीजिए। जब अच्छे तड़तड़ा जाएं तो ये जो प्याज है, यहाँ तकरीबन मैंने छुंदा यानी कि बारीक कटी हुई प्याज ली है, 275 ग्राम्स है ये प्याज, तकरीबन तीन मीडियम साइज़ की प्याज थी। अब इसे बार बार चलाते हुए तब तक फ्राई कीजिए प्याज को जब तक है ना लाइट पिंकिश कलर नहीं हो जाती। अब जब लाइट पिंकिश कलर हो जाए तो इसमें डाल दीजिए दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और वो डालकर भी फास्ट आंच पर भूनिए अदरक लहसुन के पेस्ट को। आपने तब तक भूनना है जब तक कि अदरक लहसुन के पेस्ट की कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती तब तक। जब अदरक लहसुन भून जाए तो यहाँ पर मैंने सवा तीन सौ से तीन सौ ग्राम टमाटर लिए हैं, ग्रेटेड हैं ये, आप चाहें तो बारीक काट भी सकते हैं। तकरीबन तीन चार टमाटर थे। अब इन्हें डालकर बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर भून लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है टमाटर को जब तक एकदम घुल नहीं जाते और तेल छूटने नहीं लग जाता और ये जो पानी है ऑलमोस्ट ड्राई आउट नहीं हो जाता। ये देखिए तेल छूटने लगा ना, पाँच छः मिनट लगी तकरीबन। अब डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच नमक, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी, दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर और तीन छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मेरा कश्मीरी है, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। और इसके साथ साथ आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये सारी चीज़ें डाल दीजिए। तो वन फोर्थ कप जितना पानी है ना, छींटा भी मार लीजिए, तो नहीं तो ये मसाला चिटक जाएगा ना। तो वन फोर्थ कप पानी का छींटा मारकर इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता और मसाले नहीं भून जाते तब तक। तकरीबन दो तीन मिनट लगेगी। जब भून जाए अच्छे से, ऐसा तेल निकल आए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा किलो चिकन का कीमा, अच्छे से धोया हुआ है, नितारा हुआ है। दस पंद्रह मिनट के लिए मैंने छन्नी के ऊपर रहने दिया था। ये डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम पर ही है और इसे बार बार चलाते हुए चिकन को, ये कीमे को मसाले के अंदर फ्राई कर लीजिए। तकरीबन समझिए ना, ये भी तीन चार मिनट भून लीजिए बार बार चलाते हुए। अच्छा, मुझे ना थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर कम लग रहा है तो मैं यहाँ डाल रही हूँ। तो मैं फिर से एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अब ये टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो मैंने तीन के बजाय चार छोटे चाय के चम्मच डाले हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इन्हें बार बार चलाते हुए तीन चार मिनट तक मसाले में भून लीजिए हमारे चिकन को। तकरीबन तेल छूटने लगे इस तरीके से भूनिएगा।
चलिए चार पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए हल्का हल्का नीचे लगने लगा है, मतलब बहुत अच्छे से भुना चुका है मसाले में हमारे चिकन और तेल भी छूटने लगा है। तो यहाँ चार टेबलस्पून मैं दही डाल देती हूँ, नॉर्मल टेम्परेचर की दही है, और इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर पका लीजिए। आपने तब तक भूनना है दही को बार बार चलाते हुए जब तक तेल नहीं छूट जाता। इसी के दरमियान मैंने एक छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दिया है और बार बार चलाते रहिए और इसे भून लीजिए। जब आप भून लेंगे तो तेल छूटने लगेगा इस कदर। जब तेल छूटने लगे तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाला है। चूल्हा मीडियम पर ही है, आप देख सकते हैं हल्का हल्का नीचे चिटकने लगा है, मतलब परफेक्ट भुना गया है हमारा सारी चीज़ें। अच्छा, अब हल्का भिजभिजा सा बना रही हूँ तो यहाँ पर एक शॉट मिस हो गया। इसमें मैंने एक कप पानी ही डाला था और इसमें डालकर चूल्हा मीडियम पर ही है और इसमें उबाल खिला लीजिए। मैं आपको कप भी बता देती हूँ, वो शॉट मिस हो गया। बस मैंने कुछ नहीं किया था, ये कप से एक कप पानी भर के डाला था। अब आपके ऊपर है, आपको आधा कप डालना है पानी तो आधा कप डालिए, थ्री फोर्थ डालना है तो थ्री फोर्थ कप डालिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। स्लो करके ढक कर बारह मिनट तक पकने दीजिए। बारह तेरह मिनट हो चुकी है। ये देखिए तेल ऊपर आ चुका है, चिकन प्रॉपरली गल चुका है। चूल्हे को मैं कर देती हूँ बंद और आधा नींबू का रस मैंने डाल दिया, उसे भी चलाकर मिक्स कर लेती हूँ। अच्छा, हरी मिर्चियाँ आप चाहें तो बारीक काट कर दो तीन डाल सकते हैं, बट मैं ऐसे ही साबुत स्लिट मारकर डाल रही हूँ। थोड़ी सी फिर से खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और ये बन गया हमारा। मैं तो पराठे के साथ सर्व कर रही हूँ, आप चाहें तो आप पराठे के साथ सर्व करें, रोटी पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा चिकन कीमा मसाला। अब मैं यहाँ नींबू रख रही हूँ साइड पर, जिसको चाहिए वो फिर से निचोड़ कर खा ले, और थोड़ी सी कोथमीर ऊपर से यानी कि हरा धनिया डालकर इसे सर्व करती हूँ। अच्छा, हरी मिर्चियाँ, लाल मिर्ची का पाउडर इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। मैंने चिकन कीमा मसाले को थोड़ा सा हल्का भिजभिजा बनाया। अगर आपको ड्राई आउट करना है तो आप इसे फास्ट आंच पे या मीडियम आंच करके ड्राई आउट भी कर सकते हैं, या फिर जब आपने पानी डाला है एक कप के बजाय आधा कप पानी डालिए और बस दस बारह मिनट पकाएंगे तो वो एकदम सूखा सूखा ही बनेगा और तेल छूटने लगेगा।
है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये वाली रेसिपी आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए ये वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।